गाजियाबाद के थाना इंद्रापूरम इलागे की बसुंद्रा कॉली में एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर एक बाइक पर सवार दो बदमाशों दुआरा आर डबलू यू ए एसोसियेशन के सच्चियू के घर के बाहर फाइरिंग की गई और इतना ही नहीं घर के बाहर खड़ी गाड़ी को भी तोड़ा गया और बदमाश मौके से फरार हो गए लेकिन उसके बाद आर डबलू यू एस का सचीव और उसका पूरा परिवार देहशत के कारण घर के अंदर ही रहने के लिए मजबूर रहे फाइरिंग के बाद पीडिक परिवार द्वारा पुलिस को सो नंबर पर कॉल किया गया सूचना के अधार पर मौके पर पहुची पुलिस ने पीडिक परिवार को घर से बाहर निकाला और ये पूरी घटना वहां लगे सीजी टीवी कैमरे में कैड हो गई जिसके आधार पर थाने में पीडित परिवार द्वारा तहरीर भी दी गई है और CCTV सुटेज भी पुलिस को सोब दी गई है अगर वहां पर और आज शुबह ये हुआ और उसमें थाने में भी हमकी दियो इसकी रिकॉडिक है आज क्या सुबह आपने क्या देखा क्या हुआ सुबह हमने देखा कि दो लड़के आए हाँ पर उन्होंने हाथ में पिस्टल तीया क्या नहीं सकता क्या था लेकिन उन्होंने गोली चलाई और मेरी गाली के सीसरे तोड़ विया मेरा भटीजा इस सचय पर उस्टल पाले उस्ते पुचर कौन है को नुग निए क्या निचे बताएं के नीचे बताएंगे तो बहुत हुए तुने देखा कुछ पुष्च है उसके बाद सब्सक्राइब करें तो पुलिस को भी आप पर शक है आप नाम जद रिपोर्ट करें तो पहले भी कोई स्थीज को लेकर विवाद हुआ है पहले भी जानले पामला किया है इनों पांटी शेय का मुझतमा पहले भी हुआ है उसके किनाफ मैं मेरे मानने की 15 लाग रुदे की सुभारी नहीं ने गजमासो बुदे रख की है या बात करी है उसकी भी हमारे बास ओड़ियरी कोई शर्थाना इंद्रापरम इंदापरम इलाके कुमें वसंद्रा में आर डवले क सच्छी के दर के बाहर हवाई फाइडिंग होई है क्या है पूरा मामने यह थाना इंद्रापरम में इस मॉल पड़ता है उसमें मॉल के ओनर और वहार जिनकी दुकाने उनके बीच में कुछ विवाद चल रहा है इस सम्मंद में थाने के यह दोनों पक्ष कल आये और आज उसमें बाकी लगों को बलाया गया था जिस पश करने के लिए इसी बीच में जो दुकान के मालिक है उनके दर के सामने आज सुबहें इस प्ड़ती फुटेजें मेला है जिसमें की दो प्रमाशाय वार उनके दवारा फाइरिंग की गिलिए हुआई फाइरिंग उनके दव में उर्फ लिए का मैं।